अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number four. तो my dear students, question number four कह रहा है कि आपके पास एक रॉड है और उसकी लेंथ एल है, वो बी मैग्नेटिक फील्ड में है और वो किसी पॉइंट से उसके एक तरफ से एक एंड से वो हिंज्ड है। लेट मैं ये पॉइंट ले लेता हूँ, आपका ओ पॉइंट है ये, ठीक है। तो ये ओ पॉइंट से हिंज्ड है, तो इस रॉड में कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा। फिर से वही बात हुई, सपोज करो ये रॉड है और ये मेरी फिंगर्स मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को रिप्रेजेंट कर रही है, तो जब रॉड ऐसे इस डायरेक्शन में मूव करेगी तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कट करती हुई जाएंगी, ठीक है ना। तो रॉड ऐसे घूमेंगी, तो जितनी भी तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी इस पूरे रीजन में अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, तो rod cut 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 करते हुए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को मूव करेगी। तो अगर वो रॉड मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कट करेगी तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो इस रोटेटिंग रॉड में पहले लीनियर मूव कर रही थी, सी-, सीधी मूव कर रही थी रॉड ऐसे, अब घूम रही है किसी पॉइंट के अबाउट, तब कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा ये हमको क्वेश्चन पूछ रहा है। ये तो पॉइंट आपको समझ में आ गया है कि ईएमएफ इंड्यूस होगा, कट होना ज़रूरी है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का, अदरवाइज ईएमएफ इंड्यूस नहीं होने वाला, ठीक है ना। तो इस रॉड की टोटल लेंथ है, ये क्या हो गया, इस रॉड की टोटल लेंथ है एल, ठीक है। ईएमएफ इंड्यूस निकालना है। अब मैं क्या करता हूँ, इसका एक छोटा सा सेगमेंट ले लेता हूँ जो इसके इस हिंज्ड पॉइंट से एक्स डिस्टेंस दूर है और इसकी विड्थ ले लेता हूँ मैं डी एक्स। अब इस पोर्शन में कितना ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है ये मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, जब भी आप ये देखें कि एक रॉड मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कट कर रही है तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस होता है, जैसे हमने पहले देखा था बीएलवी। तो आप क्या करें, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, उस रॉड को, उस रॉड पे ना एक बैटरी लगाओ आप। अब बैटरी कैसे लगानी है, क्योंकि हमको पता है इस रॉड पे ईएमएफ इंड्यूस होगा बीएलवी का, तो यानी कि इस रॉड पे कुछ पोटेंशियल डिफरेंस आएगा, तो पोटेंशियल डिफरेंस बैटरी से ही आता है। तो हम जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना, उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करा करते हैं कि रॉड को, रॉड के साथ में एक बैटरी लगा देते हैं, ताकि हमारा जो क्वेश्चन है वो किसका क्वेश्चन बन जाए अल्टीमेटली, वो क्वेश्चन हमारा बन जाए करंट इलेक्ट्रिसिटी का क्वेश्चन, सिंपल। तो अब बैटरी को कैसे लगाना है ये देखो आप, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ना अपने राइट हैंड की जो फिंगर्स हैं उसको वेलोसिटी की डायरेक्शन में पॉइंट करो और मैग्नेटिक फील्ड, आपका जो पाम है, ये पाम जो है आपका, इसको मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में पॉइंट करो। तो फिंगर्स आपकी किधर जा रही हैं, <clears throat> तो फिंगर्स जाएंगी आपकी राइट साइड पे, मैग्नेटिक फील्ड है अंदर, तो वी क्रॉस बी, जहां पे आपका थंब पॉइंट करेगा ना डियर स्टूडेंट्स, एक मिनट, तो वी क्रॉस बी, तो फिंगर्स इधर जा रही हैं, पाम अंदर जा रहा है, तो थंब ऊपर की तरफ पॉइंट कर रहा है। तो इसका मतलब जहां पे आपका थंब पॉइंट करेगा वहां पे आप बैटरी का हायर टर्मिनल बनाओगे और दूसरी तरफ लोअर टर्मिनल। तो ऐसे आप इसको रिप्लेस भी कर सकते हो। तो क्वेश्चन अपन जितने सॉल्व करने वाले हैं उसमें ये कंसेप्ट लगता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हम इस रॉड को इस बैटरी से रिप्लेस, रिप्लेस कर देते हैं, रॉड पे बैटरी लगा दी। सेम चीज़ बेटा हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो इस पोर्शन, ये जो छोटा सा पोर्शन दिख रहा है ना आपको, इसकी वी वेलोसिटी मान लेता हूँ ये ऐसे जा रहा है किसी पर्टिकुलर टाइम पे, तो फिंगर्स को इस डायरेक्शन में पॉइंट किया, पाम नीचे की तरफ, तो थंब इधर की तरफ पॉइंट कर रहा है, है ना। तो वी क्रॉस बी, थंब इधर की तरफ पॉइंट कर रहा है। अपने हाथ से करो तभी आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, बिल्कुल भी नहीं आएगा, ठीक है ना। जो करना है, जो भी डायरेक्शन बताए टीचर, आपको ज़रूर ज़रूर करना है उस चीज़ को। तो मैंने ना यहाँ पे रॉड के साथ में एक बैटरी लगा दी जिसकी, जिसका जो ईएमएफ है वो छोटा ईएमएफ, छोटे पार्ट का, छोटे पार्ट का छोटा ईएमएफ डीई, ठीक है। और इधर प्लस और इधर नेगेटिव, तो ये हायर पोटेंशियल पे होगा, ये लोअर पोटेंशियल पे होगा। ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा पॉइंट हायर पे होगा, कौन सा लोअर पे होगा। तो इसलिए this is a very important step, you must know about it, right. So what we are going to do now, this is plus and this is minus DE. So this, ये छोटा सा जो ईएमएफ इंड्यूस होगा, अगेन बी इसकी लेंथ है, इस पोर्शन की लेंथ है dx, so B dx into V, ये हो जाएगा हमारा। <clears throat> अभी वेलोसिटी को क्या लिख सकते हैं, v equals to omega R वाले फॉर्मूले से ओमेगा एक्स, क्योंकि ये यहाँ से एक्स डिस्टेंस दूर है, तो v equals to omega x put कर दिया। और एक्स डी एक्स का इंटीग्रेशन करना है, जीरो से एल तक लिमिट्स पुट कर देंगे, क्योंकि हमको पूरी रॉड में इंड्यूस ई एम एफ चाहिए, मेरे को इस छोटे पार्ट में थोड़ी चाहिए, मेरे को तो पूरी रॉड में चाहिए, तो जीरो से एल तक इंटीग्रेट करूंगा पूरी रॉड के लिए। एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा x square by two, zero से एल तक इंटीग्रेट करूंगा, B omega L square by two formula बन जाएगा एक रॉड का। ये आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपको एक चीज़ अभी ही बता देता हूँ, सेक्शन बी में ऐसे कई क्वेश्चन है। अब रॉड की जगह अगर डिस्क घूमेगी ना बेटा, ऐसे एक डिस्क है वो घूम रही है और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे अंदर की तरफ हैं, तो जब ये डिस्क घूमेगी तो ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कट करती हुई जाएगी। तो ये जो डिस्क है किससे बनी हुई है, बहुत सारी रॉड से मिलके बनी हुई है डिस्क भी, ठीक है ना। तो उसमें भी जो है सेम ईएमएफ इंड्यूस होता है, आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैं आपको साथ साथ में इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बताता चलूंगा, आप नोट करके चलिए, कॉपी पेन ज़रूर अपना जो भी नोट्स बुक्स हैं उनको साथ में रख।